तो नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए फ्रेंड्स, आज 28 फरवरी है और 28 फरवरी को जो है बिहार सरकार का बजट पेश हुआ है और बजट में जो वित्त मंत्री हैं हमारे विजय चौधरी, इन्होंने शिक्षा विभाग में जो है बम्पर बहाली कराने का संकेत दे दिया है। अब आपको जो है सातवां चरण के लिए ज़्यादा दिन इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मुख्य रूप से जो है सातवां चरण यहीं पर जाकर अटका हुआ था। देखिए, शिक्षा जो वित्त मंत्री हैं उन्होंने प्राथमिक विद्यालय में बोला है कि अड़तालीस हज़ार सात सौ बासठ पदों पर इनका जो है वैकेंसी यहाँ पर यहाँ पर बहाली लिया जाएगा और माध्यमिक विद्यालय में चौवालीस हज़ार एक सौ तिरानवे पदों पर सभी जो है यहाँ पर मैं आपको नोटिस दिखाऊंगा कि क्या क्या बातें उन्होंने कही गई है। तो चलिए मुख्य रूप से उस नोटिस को देख लेते हैं, जिसे आपको जो है सारे जो है विद्यालय का जो है क्लियर हो जाएगा किस विभाग में कितना वैकेंसी आने वाला है। तो वित्त मंत्री ने जितने भी बातें कही गई है शिक्षा विभाग से संबंधित, उन सारे बातों को यहाँ पर जो है मुख्य रूप से दर्शाया गया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला गया है, जो वित्त मंत्री बोले हैं, राज्य के प्रारंभिक विद्यालय में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ विज्ञप्ति पदों के विरोध बयालीस हज़ार जो है शिक्षकों की नियुक्ति की गई है। ठीक है, जो छठा चरण में नियुक्ति हुई थी बयालीस हज़ार हुआ था। अब आपका शेष जो है प्राथमिक में बच गया है। प्राइमरी में देखिए, जैसा कि हमने थंबनेल में अपने बताया कि अड़तालीस हज़ार सात सौ बासठ पदों पर जो है यहाँ पर प्राइमरी का जो है सीट खाली है, तो इतना पर जो है सातवां चरण में बहाली होगी। वहीं अगर शारीरिक शिक्षा शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की बात किया जाए तो यहाँ पर इनके लिए जो है यहाँ पर देख लीजिए शेष जो है अंठावन सौ छियासी पदों पर नियुक्त प्रक्रियाधीन है, यानी कि जो है शारीरिक शिक्षक जो है अंठावन सौ छियासी पदों पर इनकी बहाली होगी। वहीं अगर प्रधान शिक्षक की बात किया जाए तो चालीस हज़ार पाँच सौ छः सीटों पर इनकी बहाली होगी। और वहीं अगर बात किया जाए यहाँ पर जैसे नीचे आइएगा तो यहाँ पर जो है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए कहा गया है, तो माध्यमिक के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख लीजिए चौवालीस हज़ार एक सौ तिरानवे, ठीक है, चौवालीस हज़ार एक सौ तिरानवे टोटल पदों पर बहाली होगी। वहीं अगर उच्च माध्यमिक शिक्षा की बात किया जाए तो नवासी हज़ार सात सौ चौंतीस जो है, नवासी हज़ार सात सौ चौंतीस जो है पदों पर इनका जो है बहाली होगी। तो काफ़ी बड़ी बहाली यहाँ पर आ रही है। और प्रधान प्रधानाध्यापक की भी जो है यहाँ पर बताया गया है। और कंप्यूटर शिक्षक का देखिए तिहत्तर सौ साठ पदों पर इनकी बहाली होने वाली है। तो बिल्कुल जो है बहुत बड़ी यहाँ पर संबंध जो है वित्त मंत्री के द्वारा दिया गया है। और सारे भी विभाग में जो है बिहार पुलिस में भी यहाँ पर बोला गया है कि साढ़े पचहत्तर हज़ार लगभग जो है आपका बहाली आएगा। तो यही मुख्य रूप से पॉइंट जो है यहाँ पर शिक्षा मंत्री द्वारा कहा गया है और इसी पॉइंट को मैंने क्लियर किया है। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।